और अचार प्रमोद कृष्णम कॉंग्रस सेता हमारे साथ जुड़ चुके हैं बहुत-बहुत स्वागत है आपका भारा समचार में सुप्रीम कोट ने ये जो फैसला सुनाया है किस प्रकार से आप इसको देख रहे हैं और क्या कुछ आप इस पे कहना चाहेंगे प्रमोद ज हो गई है कि पहली बात ये कि अभी भारत में इनसाफ जिन्दा है और दूसरी बात ये कि प्राजित किया जा सकता है ना परेशान किया जा सकता है राहुल गांदी जी की सजा पर राहुल गांदी जी के किलाब जो मुकदमा दर्ज हुआ था वो एक साजिश के तहत हुआ थ है और मुझे पूरा यकीन है कि जो अपील है सजा के खिलाब उसमें राहूल गांदी जी बाइज़त बरी होके निकलेंगे जब इसकी जो है सुनवाई चल रहे थी इस केस की कि तो आपके साइट से जो अधिवक्ता है उनका कहना था कि मोदी सरनेम के बयान को ले पिर के जो भी वक्टिम है कोई आप पब्लीक नहीं है वह भारतिया जुनता पार्टी के नेता और वधाय के पूर उज्ट नहीं राहूल गांदी जी ने किसी कम्यूनिटी को किसी समधाय को गाली नहीं दी ना वो कभी किसी समधाय का किसी कम्यूनिटी का अपमान करने के पक्ष मेरे से हैं। राहूल गांदी जी सबका सम्मान करते हैं। राहूल गांदी जी अगर ये कहते हैं कि सारे मोधी चोर हैं तब ये समधाय का अपमान होता, उन्होंने ये कहा था, जो भी ये नीरम मोदी, ललित मोदी, इनका ये मोदी क्यों है, तो ये तो कोई समधाय को गाली देरा नहीं हुआ, तो मैं समझता हूँ राहूल गांदी जी के खिलाब जो मुकदमा तर्ज हुआ था, वो एक बहुत ब जाएंगे, राहूल गांदी जी को संसद में सुना जाएगा, और मैं राहूल जी को फूरी कॉंग्रेस पालिटी को गधाय देता हूँ, और सुप्रीम कोट का माननी सरवोच अदालत का आभार वेक्सरता हूँ. लेकिन अच्वारजे सुप्रीम कोट ने एक बात और भी कही है, उन्होंने ये कहा है कि ये जो बयान था, ये जो कॉमेंट था, ये अपमान जनक था, क्या कहेंगे आप उस पर? कि मैं सुप्रीम कोट की टिपणी पर कोई टिपणी नहीं करना चाहता, मैं उनके फैसले पर टिपणी कर रहा हूँ, और मुझे लगता है कि सुप्रीम कोट का फैसला एक नजीर बनेगा, और सुप्रीम कोट के फैसले से ये बात सिद्ध हो गई है, पुना कहना चाहता हू कि हिंदुस्तान में भारत में इंसाफ जिन्दा है कि सदसिता गई थी 2024 के चुनाव पर भी उन पर तलवार लटक रही थी हाँ बिल्कुल अगर ये कन्विक्शन इसके नहीं होता तो वो चुनाव नहीं लड़ सकते थे लेकिन आब वो चुनाव लड़ेंगे सुप्रिम कोर्ट में जो फैसला दिया है और कन्विक्शन को इस्ते किया है एक बड़ा फैसला है बड़ा मैसिज जाएगा और जो भारती जन्ता पार्टी और उनकी ताकतवर सरकार और उनके नेता नियाय पालिका को भटकाने की कोशिश कर रहे हैं उसके खिलाब भी देश में एक संदेश गया है भारत की कानून विवस्ता और भारत की नयाय पालिका अभी सशक्त है सतंत्र है आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए